Hello, welcome back to A S study group. दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं GK questions part three Indian coast guard, जो कि भारतीय रक्षक के आपके सिलेबस को हम चला रहे थे। तो इसमें हम पार्ट थ्री पढ़ेंगे और बहुत मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, देखना ना भूलें आप लोग। दोस्तों, यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करते समय पास में आएगा बेल आइकन बन के इसे ऑल पर जाकर प्रेस कर लें, जिससे कि हमारी आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहेगी। यदि आपने हमारी कोई पिछली वीडियो नहीं देखी है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से आप सारी वीडियो देख सकते हैं। हमारी वीडियो देखने के लिए आपको यूट्यूब पर सर्च करना होगा A S study group by Ashish Yadav, तो हमारी सारी वीडियोज आप तक पहुंचती रहेंगी। इस वीडियो का यह फर्स्ट क्वेश्चन है कि लाल बाल पाल के नाम से जाने जाते थे, कौन जाने जाते थे? ऑप्शन ए है बाल गंगाधर तिलक, ऑप्शन बी है लाला लाजपत राय, ऑप्शन सी है बिपिन चंद्र पाल। यानी कि तीनों व्यक्ति हैं लाल बाल पाल के नाम से जाने जाते थे। तो हमारा इसमें जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, असहयोग आंदोलन को 1922 ईस्वी में स्थगित करने का कारण था, क्या कारण था? तो सारे कारण देखें आप। ऑप्शन नंबर ए है सरकार ने आंदोलनकारियों की मांगें मान ली थी। ऑप्शन बी है लोग विनम्र हो गए थे। ऑप्शन सी है चौरी चौरा हत्याकांड और ऑप्शन डी है इससे अवस्था फैल गई थी। तो इसमें दोस्तों सही है आपका ऑप्शन नंबर सी है चौरा चौरी हत्याकांड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसका विरोध करते हुए लाला लाजपत राय ने अपनी जान दे दी थी? ऑप्शन ए है साइमन कमीशन और ऑप्शन बी है कैबिनेट मिशन, ऑप्शन सी है क्रिप्स मिशन और ऑप्शन डी है चेम्सफोर्ड। इसमें सही है दोस्तों वह आपका है ऑप्शन नंबर ए। और यदि आपके जो भी आंसर पता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों कि किस दिन को पूर्ण स्वराज्य दिवस यानी कि स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया गया था? ऑप्शन ए है 26 जनवरी 1930, ऑप्शन बी है 26 जनवरी 1950 और आपका ऑप्शन सी है 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, ऑप्शन डी है 15 अगस्त 1930। दोस्तों जो इसमें हमारा सही है वह है ऑप्शन नंबर ए 26 जनवरी 1930 को स्वराज्य दिवस यानी स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन विशेष रूप से सामाजिक विकास कार्य से जुड़े थे? ऑप्शन ए है विनोबा भावे, ऑप्शन बी है महात्मा गांधी, ऑप्शन सी है एस के डे और ऑप्शन डी है जे पी नारायण। दोस्तों, जो इसमें हमारा सही है वह है option number A. Next question है कि ईश्वर चंद्र विद्यासागर किस क्षेत्र से जुड़े थे? ऑप्शन ए है विधवा विवाह, ऑप्शन बी सती प्रथा, ऑप्शन सी है बाल विवाह और ऑप्शन डी है बंगाल विभाजन। दोस्तों, जो इसमें हमारा सही है वह है ऑप्शन नंबर ए विधवा विवाह। इससे ईश्वरचंद्र विद्यासागर जुड़े हुए थे। इसकी कहानी तो हम डिटेल में पढ़ाएंगे जब वहाँ पर बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है, भूदान आंदोलन की शुरुआत हुई थी। Option number A Uttar Pradesh, option B Andhra Pradesh, option C है बिहार और ऑप्शन डी है हरियाणा। कहाँ पर हुई थी? आंध्र प्रदेश में, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसमें सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम गोलमेज सम्मेलन 1930 में कहाँ पर हुआ था? ऑप्शन है मुंबई, ऑप्शन बी है पेरिस, ऑप्शन सी है दिल्ली और ऑप्शन डी है लंदन। इसमें दोस्तों हमारा जो सही है वह है option number D London. Next question है, बांटो व राज करो की नीति किसने अपनाई थी? ऑप्शन ए है लॉर्ड कर्जन, ऑप्शन बी है लॉर्ड मिंटो और ऑप्शन सी है लॉर्ड डलहौजी और ऑप्शन डी है लॉर्ड वेलेजली। तो दोस्तों इसमें हमारा जो सही होगा वह होगा option number A Lord Curzon. Lord Curzon ने इस नीति को अपनाया था, बांटो व राज करो, जिससे कि अंग्रेजों की यह नीति सफल हुई थी इंडिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत की थी। ऑप्शन ए है लॉर्ड कॉर्नवालिस, ऑप्शन बी है लॉर्ड डलहौजी और ऑप्शन सी है लॉर्ड कैनिंग, ऑप्शन डी है लॉर्ड विलियम बेंटिंक। दोस्तों जो इसमें हमारा सही है वह है option number D Lord William Bentinck ने अंग्रेजी की शिक्षा शुरुआत की थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत की स्वतंत्रता के समय इंग्लैंड में लेबर पार्टी यानी श्रमिक दल की सरकार थी, उस समय प्रधानमंत्री कौन था? ऑप्शन ए है माउंटबेटन, ऑप्शन बी है Churchill, option C Clement Attlee और ऑप्शन डी है लंथन हावला। इसमें हमारा सही है दोस्तों वह है ऑप्शन नंबर सी है क्लीमेंट एटली, लेबर पार्टी की इंग्लैंड में सरकार थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, टीपू सुल्तान कहाँ का शासक था? ऑप्शन ए है Mysore, option B Belur, option C Halebid, option D Srirangapatnam. दोस्तों जो इसमें सही है आपका ऑप्शन नंबर ए सही है, मैसूर का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन की स्थापना 1928 में कहाँ की गई थी? ऑप्शन ए है Delhi, option B Lahore, option C Amritsar, option D है आपका कानपुर। इसमें सही है दोस्तों ऑप्शन ए। यहाँ पर क्वेश्चन दो बनेंगे कि हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन की स्थापना कब की गई थी, तो आपको उत्तर देना है 1928 में। ये दो प्रश्न यहाँ पर बन रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केवल कांग्रेस के अधिवेशन जिसमें महात्मा गांधी ने 1924 में अध्यक्षता की थी, कहाँ पर की थी? बेलगांव यानी बेंगलोर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सविनय अवज्ञा आंदोलन के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? ऑप्शन ए है लॉर्ड चेम्सफोर्ड, ऑप्शन बी है लॉर्ड रिडेक, ऑप्शन सी है लॉर्ड इरविन, ऑप्शन डी है लॉर्ड वेवेल। दोस्तों जिसमें सही है आपका ऑप्शन नंबर सी है लॉर्ड इरविन। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, 1875 में स्वामी दयानंद ने आर्य समाज की स्थापना निम्न से कहाँ पर की थी? तो पढ़ो सभी ऑप्शनों को। ऑप्शन ए है Lahore, option B Amritsar, option C Mumbai और ऑप्शन डी है आपका दिल्ली। दोस्तों जिसमें आपका सही है ऑप्शन नंबर सी है मुंबई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य विलय यानी डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स नीति निम्नलिखित में किसके द्वारा लागू की गई थी? Option A Hastings, option B है कैनिंग, ऑप्शन सी है विलियम बेंटिंक, ऑप्शन डी है डलहौजी। तो इसमें दोस्तों हमारा सही है वह है आपका option number D Dalhousie. Dalhousie के द्वारा राज्य विलय की नीति शुरुआत की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत को ब्रिटेन की ओर संपत्ति के अपवहन का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? ऑप्शन ए है गोपाल कृष्ण गोखले, ऑप्शन बी है दादा भाई नौरोजी, ऑप्शन सी है सुरेंद्र नाथ बनर्जी, ऑप्शन डी है आपका लाला लाजपत राय। इसमें दोस्तों सही है आपका वह है option number B Dadabhai Naoroji. Next question है, बंगाल की एशियाटिक सोसाइटी सत्रह सौ चौरासी में स्थापित की गई थी, इसके प्रवर्तक कौन थे? Option A Warren Hastings, option B है सर विलियम जोन्स और ऑप्शन सी है सर जेम्स मैकिंटोश और ऑप्शन डी है जेम्स प्रिंसेप। दोस्तों जिसमें आपका सही है वह है option number B sir William Jones. कौन है? Sir William Jones. Next question है, किसके मुख्य प्रयास से सती प्रथा का उन्मूलन हुआ था? ऑप्शन नंबर ए है ब्रिटिश, ऑप्शन बी है राजा राम मोहन राय, ऑप्शन सी है धर्म प्रचारक, ऑप्शन डी है महर्षि कर्वे कर्वे। ठीक है, तो इसमें आपका जो सही होगा वह है option number B Raja Ram Mohan Roy के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के स्वतंत्रता संग्राम में सिपाही विद्रोह निम्नलिखित में कहाँ से प्रारंभ हुआ? ऑप्शन ए है Agra, option B Gwalior, option C Jhansi और ऑप्शन डी है आपका मेरठ। दोस्तों जिसमें आपका सही है वह है option number D Meerut. Next question है भाइयों, गदर पार्टी के एक प्रमुख नेता थे, कौन थे? ऑप्शन ए है P Mitra, option B Hardayal, option C Bengal Bal Gangadhar Tilak और ऑप्शन डी है बिपिन चंद्र पाल। इसमें सॉरी और ऑप्शन इसमें जो सही है आपका वह है ऑप्शन नंबर बी हरदयाल। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सन 1905 के बंगाल विभाजन के समय बादशाह कौन था? ऑप्शन ए है लॉर्ड कर्जन, ऑप्शन बी है लॉर्ड डफरिन, ऑप्शन सी है लॉर्ड हार्डिंग, ऑप्शन डी है लॉर्ड मिंटो। दोस्तों जिसमें सही है आपका ऑप्शन नंबर ए सही है लॉर्ड कर्जन। दोस्तों आपको यह वीडियो कैसा लगा है एक बार वीडियो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं, अपने मित्रों को शेयर करें। आपको मैं पुनः मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारतीय सेना।